सर्वकर्माण्यपि सदा कुर्वाणो मद्व्यपाश्रयः मत्प्रसादादवाप्नोति शाश्वतं पदमव्ययम्। प्रिय दर्शकों नमस्कार, एक बार फिर से उपस्थित हूं आप सबके सामने मंगलवार के कार्यक्रम में। अभी मैंने रविवार वाले कार्यक्रम में जो शाम को गया था उसमें शनि देव के मार्गी होने के बारे में चर्चा की थी सभी राशियों का एक ही कार्यक्रम में। उसमें टाइम्स बाउंड भी दिया हुआ है, आप जाकर के अपनी राशि को चेक कर सकते हैं। उसके पहले आपको और भी आगे बात बताऊं तो आ, मेरे चैनल के प्लेलिस्ट में लिखा हुआ है, मैंने एक प्लेलिस्ट अलग बनाया है राशि परिवर्तन का। वहां पे आपको सभी ग्रहों के राशियों का परिवर्तन और उसके मिलने वाले फल सभी राशियों के बने हुए हैं। शुरू करते हैं आज का कार्यक्रम, कहीं नहीं जाना है, बिल्कुल बन के रहिएगा। सबसे पहले कार्यक्रम के लिए पसंद का बटन दबा करके जय श्री कृष्णा लिखने के साथ, अगर आप पहली बार कार्यक्रम देख रहे हैं तो डेट ऑफ बर्थ, टाइम और प्लेस लिखें और अपना प्रश्न लिखें। साथ ही साथ रविवार को सुबह में इसी चैनल पे जो कार्यक्रम जाता है उसे बिल्कुल देख लिया जाए। शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको आज के कार्यक्रम में, मैंने अभी कुछ दिन पहले, एक दो से तीन दिन पहले एक कार्यक्रम बनाया था आयु के बारे में। उसी कड़ी को आगे बढ़ा करके आपको मैं आज आयु से संबंधित तीन से चार और भी प्रमुख नई बातें बताऊंगा। जैसे मैंने उस कार्यक्रम में बात कही थी कि लग्न, लग्नेश, चंद्रमा, दशमेश, दशम भाव और साथ ही साथ शनि, अगर इतने भाव बलवान होकर के बैठे हैं या इतने ग्रह बलवान होकर के बैठे हैं इनके अधिपति, तो वो व्यक्ति दीर्घायुष्य का वर उसे प्राप्त होता है। आज के कार्यक्रम में आपको बताऊंगा कि जन्म कुंडली के छठवें भाव के अधिपति, जन्म कुंडली के बारहवें भाव के अधिपति, अगर ये दोनों भावों के अधिपति या तो लग्न में बैठे हों, या तो बारहवें बैठे हों, या तो छठवें बैठे हों, तो ये व्यक्ति को अच्छी खासी आयु प्राप्त होती है। और इस स्थिति का जन्मा जातक जिसकी कुंडली में ऐसी स्थिति बनती हो कि छठवें भाव के अधिपति लग्न में बैठे हों या बारहवें भाव के अधिपति लग्न में बैठे हों, या तो फिर लग्नेश लग्न में शुभ ग्रह के साथ शुभ ग्रह से दृष्ट होते हों, तो ये व्यक्ति को अच्छी खासी आयु देते हैं और वो अच्छी खासी आयु का सुख भी उसे प्राप्त होता है। इसके पहले कि आपको और भी दो तीन चीजें महत्वपूर्ण बताऊं, मैंने पिछले कार्यक्रम में भी यह बात बताई थी कि व्यक्ति के प्रारब्ध के तीन फल होते हैं, आयु, जाति और भोग। वो आयु कितनी प्राप्त करता है, उसको योनि कौन सी प्राप्त होती है और वो उस योनि और उस आयु का भोग कैसे करता है।
सीधी बात है, कोई बच्चा जन्म लिया तुरंत ही उसको मृत्यु आ, हो जाती है, उसकी तुरंत ही मृत्यु हो जाती है। कोई व्यक्ति आ, बहुत बड़े अंबानी के घर में जन्म ले ले जन्म ले लेता है और कोई उसी समय पे जन्म लेता है और किसी गरीब के घर में जन्म ले लेता है, तो ये उसके पूर्व जन्म के प्रारब्ध का प्रतिफल होता है, जिसके कारण उसको एक अच्छी खासी आयु प्राप्त होती है या अच्छा घर मिलता है और उसमें भी श्रेष्ठ वर्ण में जन्म लेता है। ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र आदि की बात करते हैं, या उसे फिर अगर इसको हटा दें तो वो व्यक्ति मनुष्य बनता है, लता बन, बनता है, गुल्म बनता है, मोहर बनता है, जो भी बनता है, कीट पतंग पशु पक्षी जो भी सजीव निर्जीव जो भी बनता है, वो सब उसके प्रारब्ध के प्रतिफल होते हैं। तो ये बात पहले सिद्धांत के तौर पे मैंने कही कि अगर बारहवें भाव के अधिपति लग्न में बैठे हों या छठवें भाव के अधिपति लग्न में बैठे हों, या तो फिर लग्नेश किसी शुभ ग्रह के साथ केंद्र में बैठ करके किसी भी शुभ ग्रह से देखा जाता हो, तो ये व्यक्ति को चिरंजीवी बनाता है, बहुत ही ज्यादा अच्छी आयु उसको मिलती है। दूसरा सिद्धांत आयु के मामले में क्या कहता है कि जन्म कुंडली के अष्टम भाव के अधिपति किसी भी तरीके से या अष्टम भाव पापकर्तरी में नहीं होना चाहिए। वैसे जन्म कुंडली में अष्टम भाव को अगर शुभ कर्तरी लगा और अष्टमेश अष्टम भाव में कोई पापग्रह या क्रूर ग्रह बैठा हो अष्टम भाव में और उसको शुभ कर्तरी लग गया, मतलब गुरु और बुध का, चंद्रमा और बुध का, शुक्र और बुध का, तो अष्टम भाव के बलवान होने से चूंकि ये आयु का भाव होता है, इस वजह से व्यक्ति दीर्घायुष्य का वर उसे प्राप्त होता है। इतना ही नहीं, जन्म कुंडली में अगर केंद्र में शनि बलवान होकर के बैठे हों या फिर जन्म कुंडली में छठवें भाव के अधिपति पे शनि की दृष्टि जाती हो या अष्टम भाव के अधिपति पे शनि की दृष्टि जाती हो या बारहवें भाव के अधिपति लग्न में बैठ करके शनि से दृष्ट होते हों, तो ये और भी ज्यादा अत्यंत श्रेष्ठता से व्यक्ति के आयु की वृद्धि करने वाला होता है। और इतना ही नहीं, वो एक अच्छी खासी संपत्ति के साथ व्यक्ति अपनी आयु का भोग करता है। तीसरा सिद्धांत आयु के बारे में क्या कहता है कि अगर लग्न के अधिपति अपने ही नवांश में बैठे हों, मतलब आपकी कुंडली के लग्नेश जो भी होते हों, जैसे मान लीजिए गुरु अगर धनु राशि में बैठे हैं या लग्नेश अगर कर्क राशि के अधिपति चंद्रमा बैठे हैं या कर्क राशि होती है लग्न कुंडली में, या फिर कन्या राशि होती है बुध लग्न की कुंडली के, और नवांश कुंडली में भी बुध अपने ही नवांश में बैठे हों। इतना ही नहीं, अष्टम भाव के अधिपति जो आपकी कुंडली के लग्नेश लग्न कुंडली के अष्टम भाव के अधिपति नवांश कुंडली में अपने ही नवांश में बैठे हों, तो ये बहुत ज्यादा अच्छा होता है आयु के लिए। मतलब ये एक अच्छी अच्छा, अच्छा सिद्धांत हो जाता है आयु को प्राप्त करने के लिए। इसे श्रेष्ठ आयु का योग और दीर्घायुष्य की प्राप्ति होती है जातक को। चौथा सिद्धांत कहता है आयु के लिए कि लग्न के अधिपति, अष्टम के अधिपति, छठवें के अधिपति और शनि, अगर जन्म कुंडली में लग्न में, दशम में, अष्टम में और छठवें भाव में या तो फिर एकादशवें भाव में बैठे हों, इसको ठीक से समझना होगा। अगर लग्नेश एकादशवें में बैठे हों, अगर दशमेश एकादशवें में बैठे हों, अगर अष्टमेश एकादशवें में बैठे हों, या तो छठवें भाव के अधिपति एकादशवें भाव में बैठे हों, तो ये व्यक्ति को अच्छी आयु देते हैं, अच्छी से भी बेहतर देते हैं। लेकिन इसमें एक समस्या हो जाती है कि अष्टम भाव के अधिपति जब एकादशवें भाव में बैठते हैं तो दारिद्र कर देते हैं। मतलब अब उस व्यक्ति के जीवन में ऐसा समय आएगा एक बार जब वो दारिद्र देखता है, या फिर कई बार वो जब एकादशवें भाव में बैठ जाते हैं छठवें और आठवें भाव के अधिपति, तो उसको अपने जीवन में धन की समस्या होते देखी जाती है, या वो कई बार कम पैसों पर नौकरी करते हुए भी देखा जाता है, लेकिन आयु अच्छी बनी रहती है। ये चौथा सिद्धांत था। अब आयु के मामले में पांचवें सिद्धांत से आपका परिचय करा देता हूं। सबसे पहले ग्रंथ कहता है कि अगर जन्म कुंडली में अष्टम भाव में गुरु बैठे हों पर शुभ ग्रह की राशि में बैठे हों, या तो चंद्रमा जन्म कुंडली में एकादशवें भाव में बैठे हों। मैंने चंद्रमा के बारे में बात की थी, लग्न, द्वितीय, तृतीय, पंचम, नवम और एकादशवें भाव में चंद्रमा बड़े अच्छे होते हैं। तो ठीक उसी तरीके से अगर गुरु अष्टम भाव में शुभ ग्रह की राशि में बैठे हों, मतलब या तो बुध की राशि में, या तो शुक्र की राशि में, या तो फिर चंद्रमा की राशि में, या तो फिर अपनी राशि में, तो अष्टम भाव के अधिपति के बारे में यहां चर्चा नहीं है। सिर्फ यहां पे यह देखना है कि अष्टम भाव में गुरु बैठे हैं शुभ ग्रह की राशि में और एकादशवें भाव में चंद्रमा बैठे हैं और तीसरे नंबर पे लग्नेश या तो उच्च के होकर के किसी भी भाव में बैठे हों। लग्नेश अगर उच्च के होकर के किसी भी भाव में बैठे हों तो ये व्यक्ति को उत्तरोत्तर अच्छी आयु प्राप्त करने वाला होता है व्यक्ति, और निश्चित रूप से वो अपनी आयु का संपूर्ण भोग बहुत ही सहूलियत के साथ भोगता है। ये आयु से संबंधित दूसरा जो अध्याय था वो मैंने आपको आपके सामने प्रस्तुत किया है। अब आइए आपको गीता जी के श्लोक का अर्थ भी बता देता हूं। गीता जी के 18वें अध्याय के 56वें श्लोक में भगवान ने बात कही है, मेरा आश्रय लेने वाला चाहे वो श्रवण के माध्यम से हो, चाहे वो वाणी के माध्यम से हो, चाहे वो मनन करने के माध्यम से हो, चित्त, मन से, मन से, वाणी से और श्रवण से, मतलब कानों से, इन तीनों से जो सदैव ही मेरा चिंतन करता है वो निस्संदेह मुझे प्राप्त हो जाता है। आप लोगों को एक बड़ी अद्भुत बात बताता हूं, बड़ी तार्किक है। आमतौर पे होता क्या है कि हम लोग जब कभी भी सोचते हैं कि उसके पास धन की बड़ी बड़ी वर्षा हो रही है, उसके ऊपर लक्ष्मी सदा खुश हैं या भगवान उस पर विराजमान है, वो भगवान उस भगवान की कृपा बड़ी प्राप्त है, पर ऐसा नहीं है।
भगवान का संकल्प होता है, भगवान का यह संकल्प है कि मैं जिससे खुश हो जाता हूं और जिस पे खुश हो जाता हूं उससे सबसे पहले उसकी सबसे प्यारी चीज छीन लेता हूं। भगवान का संकल्प है। तो कहने का तात्पर्य है कि जो साधु संत महात्मा जिनके ऊपर भगवान की दिव्य करुणा होती है, उनके पास धन तो नहीं होता, पर उनके पास भगवान होते हैं। ठीक उसी तरीके से आपको यह हमेशा बात याद रखनी चाहिए कि अगर आपके पास धन की समस्या हो रही है, इसका अर्थ है कि भगवान की कृपा है, भगवान की कृपा है, बड़ी अद्भुत कृपा है। और सच्चे अर्थ में देखें तो साधु संत महात्माओं के ऊपर भगवान की कृपा होती है। उनके ऊपर धन नहीं होता, उनके पास धन नहीं होता, अकिंचन होते हैं। तो वस्तुतः ईश्वर की भक्ति जब प्राप्त होती है तो सर्वोत्कृष्ट बनाती है, धन से नहीं, बुद्धि से, भक्ति से। और जब उनकी भक्ति का प्रभाव होने लगता है, जब वो प्रसन्न हो जाते हैं, तो दुनिया आपके सामने आकर के झुक जाती है और सब आपको प्रणम्य बना लेते हैं। आप सबके सामने सब आभी, सभी आपको आकर के प्रणाम ही करते हैं। तो ये भगवान की भक्ति का प्रभाव है। भगवान के भक्ति का असर ये नहीं कि उसके पास बहुत सारा धन है, वो तो उसके पराक्रम का परिणाम है जो वो दिखता है। जितनी मेहनत जो गधा करता है उस पे उसका मालिक उतना खुश रहता है। अब जो आलसी गधा है या जो बीमार गधा है वो तो मालिक के द्वारा मारा ही जाता है। तो जो जितनी मेहनत करता है उसको उतनी धन की प्राप्ति होती है। जो जितना आ, लगा हुआ है, उलझा हुआ है, बसा हुआ है चीजों में, उसको उतनी चीजें प्राप्त होती हैं। पर वस्तुतः साधु संत महात्मा जो होते हैं, जो निर्वैर होते हैं, अकिंचन होते हैं, वो लगे रहते हैं भगवान की भक्ति में, उनके नाम में, उनके नाम के जप में, उनके सदैव ही स्मरण में, तो उनको वो चीज प्राप्त होती है। धन का मिलना, धन का प्राप्त होना भगवान की कृपा का बोध नहीं है। बोध ये है कि आपके जीवन में और आपके प्रत्येक समय आपके अंतःकरण में भगवान कितने विराजमान हैं। ये बड़ी अद्भुत बात है। तब तक के लिए बहुत बहुत नमस्कार।